हेलो स्टुडेंट्स जैसा कि वी हैव डिसकस्ट इन आप लास्ट यूट्यूब वीडियो रधरफोर्ड अटमिक मॉडल अपने अटर्निंग में था और उसी पर ही आज डिसकस करेंगे ठीक है लास्ट वीडियो में मैंने आपको रधरफोर्ड अटमिक रधरफोर मोडल अटम के बारे इन बताए था कि उन्होंने रधरफोर्ड ने इनका पूरा नाम है अनेस रधरफोर्ड और इन्होंने 1911 में एटम से रिलेटेड अपना जो अलफा एस्प्रेक्टिंग एक्सपरिमेट किया था और उसके बारे में कुछ पॉइंट्स दिये थे और हिलियम न नुकलियस से अलफा पार्टिकल्स की बॉंबार्डिंग की ठीक है और एक सामने की तरफ गोल्ड फॉइल एक जिसकी जो थिकनेस थी वो 0.00006 ठीक है सेंटीमेटर के सम्तिंग उसकी थिकनेस थी और उस पर हिलियम नुकलियस ही प्लस टू से बॉंबार्डिंग इल्फा पा ज्यादा तर अलफा अगने सीधी निकल गई चीक है अंडेवियेटेट बिच प्रूप मैंने दो पॉइंट्स को मिला करके एक पॉइंट में ही कनवर्ट कर दिया इससे आपका वर्ग नहीं ज्यादा पड़ेगा और आपको सारी चीजे इनी पॉइंट्स में मिल जाएगी और नेक्स आपको दियाता है सम अलफा पार्टिकल्स वर स्केटरड विद लार्जड डेवियेशन स्विंग जैक्ट सेंटर ओफ एंटम इस पॉजिटिवली चांज की जो एक पॉइंट आपको मैंने दिया था एक पॉइंट मैंने आपको जो बताया था वह था आपके सम ठीक है sum of rays या some rays बोल दीजिए some rays deflected ठीक है back without any deviation बिना deviation के back हो जाती है यहीं कि पीछे पापिस आ जाती है क्यों कैसे आ जाती है इसका एक reason है कि यह क्या प्रूब करता है which proves that the whole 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 का मतलब पूरा जो मास है इसका जो द्रब्यमान है atom का the whole mass of atoms concentrated in the center जो कि center में concentrate रहता है ठीक है तो यह इस पर कुछ points मैंने आपको observe जो रदरफोर में observe किया था उसके बारे में मैंने आपको बताया था जो कि last video में हम discuss कर चुके थे आज के इस वीडियो को और आगे जो point बताने वाला हूं अभी रदरफोर का ही continue करेंगे क्योंकि यह काफी लंबा प्रैक्टिकल था इससे पहले आपसे कहना चाहूंगा घर पे रहें सुरक्षित रहें साइंस को पढ़ते रहें day-to-day प्रैक्टिस करते रहें stay home and stay safe है ना अपनी सुरक्षा करें घर वालों की सुरक्षा करें अपनी परिवार वालों की family members को सुरक्षित रखें घर पे रहें ठीक है और science को day-to-day प्रैक्टिस करते रहें अपनी fair copy बना लें black pen से headings question में black pen use करें blue pen का answer में करें और आपक comment box में लिख सकते हैं WhatsApp पर सकते हैं wechat की दुरू कर सकते हैं messaging की दूरू कर सकते हैं calling की दूरू कर सकते हैं मैं आपको कोई भी problem है I will solve your problem at any time ठीक किसी टाइम आपकी कोशिश करूंगा I try to understand your feelings and your cautions ठीक है and I will suggest to answer in your particular group आपको जिस ग्रूप में एड़ो आपको उसमें answer दूंगा आपके problem को solve करूंगा तो चीक है लेकिन घर पे रहें और इन science को बढ़ते रहें तो आपके पास बहुत टाइम है ठीक है चलो आईए let's come on the topic दुवारे topic पर आते हैं अगला जो आज का जो टॉपिक है वो है एक प्रेक्टिकल किया था ठीक है और उसी बेस पर अपना मोडल रिप्रेजेंट किया था 1911 में कब किया था 1911 में और उन्होंने कुछ पॉइंट्स दिये थे इस पर तो आप लिख लीजिए ठीक है पहले आप इसमें लिखिए on the basis of on the basis of ठीक है आपने यह heading डाल दी इसमे अगे लिखिए on the basis of alpha particles alpha particles ठीक है scattering का मतलब दिखिए ना scattering मैंने यहां लिखा on the basis of ठीक है alpha particles scattering एक्सपेरिमेंट ठीक है एक्सपेरिमेंट को मलागा के लिखे रधर फोर्ड प्रपोज्ड यह सजेस्टेट लिख दो हूँ आपको फांडेशन का भी लेके चल रहा हूं आपको स्टेट बोर्ड का भी लेके चलनों कोई प्रोब्लम हो तो आप बता दीजेगा यह थोरी मैं खोड़ी से लिखवा रहा हूं और जादा जादा आपको कोई भी पॉइंट ना रहे और जादा जादा आपको समझ में हम लोग लॉक्डाउन के दोरान कर रहे हैं तो आई आई एक्सपेक्ट टू अलोफ इस्टुदेंट्स ऑफ इंग्लिश मेडियम नाइथ क्लास ऑफ कुभू इंटरनेशल सीनियर सेकेंडरी स्कूल ठीक है और आप से आश्या करता हूं कि आप घर पे नहीं सुरचित हैं औ और साइंस को पड़ते रहें कोई भी प्रोब्लम हो तो मुझसे डिसकस कर सकते हैं ठीक है प्रपोज्ड रदर फूर्ड सजेश्टी लिए प्रपोज्ड इस सजेस्टेल है मेरे वर्डिंस में ध्यान दीजिएगा मेरे शब्तों पर ध्यान दीजिए मैं लिख रहा हूं उ इस एक मोडल रिप्रेजेंट किया और दीखेगा उनका जो मॉडल था आगे दीखेगा मैं कंटिन्यू कर रहा हूं इसमें क्या लिखा मैंने आपर लिखा है रदर फूर्ड सजेस्टेल ही इस एक मोडल ठीक है कब दिया था उन्होंने इन 1911 में 211 में उन्होंने अपनाख सबंद लिखेगा क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब लिखेगा एक होता है नुकलियस और एक होता है एक्स्ट्रा नुकलियर के बाहर का पार्ट जो नुकलियस होता है वो क्य होता है बहुत स्मॉल एरिया होता है जबकि जो की कैसा चार्ज होता है पॉजिटिवली चार्ज होता है नुकलियस जो प्रजेंट होता है वो एक सेंटर में तींचा पॉइंट हो गई, नेक्स पॉइंट बता रहा हूं, आटम का जो मास है, मास ओफ एटम is confined, ठीक है, to nuclear proton, एटम का जो मास होता है, वो confined करता है, nuclear proton and neutrons को, ठीक है, और जो nucleus के दोनों साइड होते हैं, नेक्स पॉइंट आपको बता रहा हूं कि nucleus जो होता है, वो positive charge, is due to present nucleus का जो positive charge होता है, एटम का जो nucleus होता है, nucleus जो center बाला point, इसका जो positive charge हो किसके कारण होता है, वो इसमें presence proton के कारण होता है, किसके कारण, protons के कारण होता है, और neutron, जो neutron होते हैं, वो neutral charge होते है, proton positive होता है, इसलिए, we can say, neutral is positively charged, ठीक है, और मैं आपको diagram भी बना के बता हूंगा तो आप point निदे लीजिए पहले ही ठीक है आप point निखिए इसमें कि an atom इसमें लिखिएगा an atom ठीक है an atom has two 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 parts कितने parts होते ही two parts होते ही ठीक है n u c l e a r nuclear and extra ठीक है क्या लिखा these are nuclear and extra nuclear n u c l e a r nuclear position ठीक है portion ठीक है भार का position नहीं है portion p o r t i o n portion p o r t i o n ठीक है second point आप इसमें लिखिएगा ठीक है दीखिए nuclear जो present होते हैं ठीक है तो आप इसमें लिखिए न्युक्लियास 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 पहला first point को मैं clear कर देता हूं एक वारो एन atom has two parts an atom has two parts ठीक है ठीक है next point आपको बोल रहा हूं nuclear जो present होता है nucleus is present nucleus is present ठीक है किसमें होता है in the center center में होता है in the center ठीक है किसका center atom का in the center and negatively charged घर पे रहें सुरक्षेत रहें दोबारा कहना चाहूंगा science को जादा जादा पढ़ते हैं कोई भी problem आए you can easily discuss me at any time ठीक है negatively charged c-h-a-r-g-d negatively charged कौन होते है negatively charged electrons ठीक है electrons किसके चारों तरफ चेक कर लगाते हैं surround the nucleus nucleus के चारों तरफ ठीक है third point two points मैं आपको two points तो आपको करवा चुका हूं next point आप लिखेगा जो nucleus होता है वो बहुत small area में होता है ठीक है तो इसमें लिखे nucleus n-u-c-l-e ठीक है us nucleus होता है जो की बहुत कम स्थान गेरता है तो nucleus occupies o-c-u-p-i-e-s occupies का मतलब स्थान लेना occupies a very small ठीक है a very small ठीक है small area लेता है atom का किसका atom का लेता है and क्या होता है small area and it is positively it is positively charged positively charged तो मैंने लिखा positively charged c-h-a-r-g-e-d positively charged next point जो मैं आपके लिए लेकर आया हूं ठीक है यह 3 points होगे next point पर आप जो nucleus होता है या atom का mass होता है ठीक है वो क्या होता है nuclear proton की बज़े से होता है तो इसमें देखिए सुनिएगा और साथ में लिखिएगा रभ copy में पहरा आप लिख सकते हैं फिर इंको साब साब नीट है करें फिर में आपको note करना है और जब lockdown open हो जाएगा तो मैं आपकी copy चेक करूंगा बन भाइवन ठीक है और I work to all of students both included boys and girls कि आप साथ में study भी करें learn भी करें को learn भी करना है ठीक है आपको learn करना है यह ठीक है the mass of atom atom का जो mass होता है वो क्या होता है is confined ठीक है confined यानि की attach रहना यानि की जिस पर dependent है तू nuclear है ठीक है nuclear n-u-c-n-e nuclear protons ठीक है p-r-o-t-o-n-s nuclear protons ठीक है एंड किसके कारण आगे देखी है neutron neutron पर कैसा चार्ज होता है neutron पर जीरो चार्ज यानि की neutron nuclear क्या बोलते है neutron मतला neutral होते है उदास ही होते कैसा भी चार्ज नहीं होता है कोई भी चार्ज केरी नहीं करता है neutron जबकि proton positive charge केरी करता है और electron negative charge केरी करता है तो आगे देखते हैं ठीक है जो कि ये क्या होते है आगे लिखेगा बोद reside in the nucleus reside R-E-S-I-D जो की चारो तरफ होते हैं reside in the nucleus, nucleus के मतलब जो nucleus के अंदर विखेरी हुए होते हैं atom में नहीं है, ये nucleus के अंदर मैं हाँ पर clear कर चुका हूँ पर नहीं ये nucleus के अंदर है, atom के अंदर नहीं है ठीक है देखिए, the mass of atom is confined to nuclear protons and neutrons both reside in the nucleus, जो की nucleus में होते हैं ठीक है यहाँ पर मैं आपको four point लिखा चुका हूँ, ठीक है इसमें कोई भी आपको problem नहीं होनी चीए first point में मैंने आपको बताया था, atom जो उदर two part केरी करता है, ठीक है ये इतने part केरी करता है, two part है जो की एक nuclear होता है और एक nuclear के भाहर का portion होता है मैंने इसमें लिखा है, ठीक है extra nuclear portion ठीक है, ये four points आपको बता चुका हूँ अगला जो होता, positive charge होता है किसका nucleus पर जो positive charge होता है, वो किसकी कारण होता proton की presence की कारण तो five point लिखेगा fifth number का, तो positive charge the positive ये points आपको लिखने है, अभी rather four ही चल रहा है, आज के इस वीडियो में भी rather four ही complete हो पाएगा next video में continue करेंगा, अगर कुछ है जाता है तो, ठीक है the positive charge किस पर on the nucleus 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 पर जो positive charge होता है continue करेंगा आगे, is due to, किसकी कारण होता है presence, presence of proton किसकी कारण, presence of proton अगर आपको ऐसा लगता है कि राहूल सर्क की लिखने की speed और बोलने की speed यादी जादा है मेरी, तो YouTube open करोगे, तो right side में ओपर three dot दिखाए देंगी, तीन dot ठीक है, triple dots you see, ठीक है, at the top of right top of YouTube, ठीक है उन पर click करिएगा, उसमें YouTube की playback की speed आती है, उस playback की speed को slow कर सकते हूँ low कर सकते हूँ, normal कर सकते हूँ और high कर सकते हूँ, तो normal होगी, आपके में already default setting होती ही normal, आप उसको slow कर लेना या low कर लेना, इससी क्या होगा, मेरा जो जब science की वीडियो देखेंगे आपको slow motion में चलती ही नजर आईए, जिससे आपको लिखने में और समझने में problem create नहीं होगी, ठीक है और इनके ज़्यादा ज़्यादा practice करें, और जिन बच्चों अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो subscribe कर दें, और एक बेल पर क्लिक जरू कर दें, वो बेल पर क्लिक करने इस क्या होगा, आपको जो मेरी ट्रिक्स है, वो सबसे पहले आपको ही मिल पाएगी ठीक है, और जो भी notifications है, आपको मिल जाएगी ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्सों को Proton की मज़े से, और क्या है And Newtron's are neutral And Newtron's, N-U-T-R-O-N Neutron's, Newtron's are Neutron, कैसे होते हैं, Neutral होते हैं Neutron's, यानि कि कोई भी charge Neutron पर नहीं होता है इस लाइन का मतलब है, neutron पर कोई भी charge नहीं होता है, 0 charge होता है, Proton पर Positive Charge, Electron पर Negative Charge होता है जितने भी इलेक्ट्रोन है ओल ला इलेक्ट्रोंग्स ठीक है और प्रिजेंट नुक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं जैसे कि अर्थ सन के चारों तरफ मूँव होती है एक सर्कुलर पाथ में ठीक है तो सेंटर पॉइंट हो गया सन यानिकी नुक्लियस और जो तरफ सन यानिकी नुक्लियस के चारों तरफ ऐसे ही सेम ऐसे हैं ओल एक्ट्रोंग्स प्रिजेंट ठीक है अराउंड दा न्यूक्लियस अराउंड दा नूक्लियस ठीक है एंड दे आर ठीक है एंड दे रिवॉल्व ठीक है मैंने यहाँ पर खुसी पॉइंट बना रहा हूं राहूल सर आपके लिए एक्स्टा पॉइंट बना करके भी चल रहे हैं और आपको पूरी होरी भी केलियर कर रहे हैं ठीक है और दा इलेक्ट्रों जेतने वी उलेक्ट्रों इसमिए आर प्रजेंट अरांड दा नुक्लियल था हमिस नुक्लियस की चारों तरफ रह होते हैं इनल पॉखसर रिवॉल्व दंद ब्रत्ताकार, circular का मतलब ब्रत्ताकार, circular path, ठीक है, at high speed, ठीक है, मैंने आपर लिखा है, 6th point, all the electrons are present around the nucleus and they revolve around the nucleus in circular path at high speed, ठीक है, आगे देखें, एक diagram बना रहूँ है आपके लिए, ठीक है, atomic model of Rutherford, मैं आपर diagram बना के बता रहूँ आपको, ठीक है, कोई भी doubts हो, तो आप बता देना, ठीक है, यहाँ पर दो diagram बनाऊँगा, first diagram तो आपको बनाना है, heading डाल दीजिए, atomic model, heading डाल दीजिए, atomic model of Rutherford, atomic model of Rutherford, ठीक है, heading डाल दीजिए, इसमें मैं diagram बनाऊँगा, heading डाल दीजिए, diagram of, पहले लिख दीजिए, diagram of atomic model, यहां लिख दीजिए, diagram of atomic model of Rutherford, Rutherford के जो atomic model है, उसका मैं diagram आपको बना के बताऊँगा, ठीक है, इसमें तो बहुत simple है, इसमें तो कुछी नहीं करना, इसमें तो आपको क्या करना है, circular path यह round shape बनाना यह sphere बना दीजिए, ठीक है, बीच में आपको क्या करना है, nucleus बनाना यह बीच और बीच, center में, ठीक है, और यहां पर minus charge, ठीक है, यह minus charge किसको शो करता है, ए्लएक्ट्रों को किसको एलेक्ट्रों को तो ये बना दीजिए का दाइघ्राम एक वया अपके round shape बीच में bour्प बीच में न्यूक्लीएस यह में यानि की इलिक्ट्रों लिख दिएगा तो यहां पर यह हो गया नुकलियस आप बताना चाहूंगे नुकलियस ठीक है यहाँ पर लिख देना नुकलियस आगे की तरफ चलते हैं दूसरा डाइग्राम आपके लिए लेकर आया हूंगा है ठीक है यह हो गया आप मेरे जो यूटूब वीडियो अगर आपको थोड़ा दिखाए दे अगर आपको थोड़ा दिखाए दे तो आप क्वालेटी को बड़ा सकते हैं 360 पिक्सल पर भी मेरा यूटूब वीडियो देख सकते हैं आपको क्लियर दिखाए देगा क्योंकि यूटूब की नीचे की तरफ सैटिंग पर चाओगे तो आपको 144p 240p 360p आप 360 और 480 पर भी मोड पर करके चला सकते हैं जिसके आपको क्लिय सुनाई देगा और क्लियर दिखाए देगा अगला जो डाइग्राम बनाने जारहों उसकी हेडिंग लिखें अलाइन डाइग्राम एक लाइन डाइग्राम बनाने जारहों में अलाइन डाइग्राम हेडिंग लिखें अलाइन डाइग्राम शोइंग एस हो डबलू एस हो ड फार्टिकल्स, मैंने अपर लिखाए align diagram showing scattering alpha फार्टिकल्स ठीक है इक diagram बना रहा हूँ आप लोगों के लिए ठीक है ध्यान-दीजिएगा बहुत अच्छा diagram बहुत easy mode में आपको बता हुआ बहुत easy करके से कमँआप कोई भी problem नहीं आपको क्या करना है सबसे पहले यह डौक बनानी ठीके कए एक Truly आपको बनानी है कोई भी कमें फ्लक्ट्वेशन है यह होगा एक जैसे होनी ठीके यहां पर डिखरा हूगा जैसे alplaces ठीक है कोई भी problem नहीं होने चीए ुफ इस तरीके से आपको बराबर से यह डॉर्स बनाने ठीक है आपको यह एक जैसे डॉर्स बनाने थोड़ा आपको difference देख रहा होगा चेंबा आपर difference देंगा लिवानेश एक छे तैक्डा में थोड़ा किलीन कर देताओ उन्य था हूं तरह आजिए जूच्छ刃 दिखरस जोगश्वे सी इक यह स॑ना चाहिए कमिपने इस्काहें दिखे बंद सक्ना डीजेए गतर्के का यह देख लिए चाहिए st credit आका डाइग्राम नाएँ आरे ऌ सेक्स आना…. 6 से फिर 4 फिर 4 जरो नहीं है ऐसे ही बनाएं कितने बना सकते हैं लेकिन maximum बहुत है इतना चीक है आपको इसके ट्रिक बता रहा हूं यह क्या है Atoms है Atoms है और यह Nucleus मैंने बना दे हैं सक्की बीच में Dot कर दीजिए चीक है Dot कर दीजिए आपको अगर कोई टॉपिक YouTube वीडियो आप दीख रहे हैं कोई टॉपिक अगर वीडियो कम्प्लीट हो जाता है और कोई टॉपिक रह जाता है तो Don't worry from myself I will suggested I will discuss these topics will remaining in my last video So again I will repeat in my next video ठीक है मैं next video मोज़को repeat कर दूँगा आइटम होगे है नुक्लियस ठीक है यह alpha particles की जब बंबाटिंगी तो यह सीधे निकल गए ठीक है कोई दिखकत नहीं है सीधे निकल गए कुछ deflected हो गए इस तरीके साइंगी और क्या हो जाएंगी deflected हो गए इस तरीके से ठीक है यह deflected कुछ आपके देख दीजिए सीधे आते हैं सीधे आने वाद क्या होते हैं इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में मूर जाते हैं जैसे पहले तो सीधे आगे ठीके और फिर बापस निकल गए ठीके कुछ आपके इस तरीके साथ हैं और क्या होते हैं बिल्कुल अपनी अलग अलग डायरेक्शन में मोर जाते हैं ठीक है यह आगे इस तरीके से कुछ आपके उसी डायरेक्शन में मूव कर जाते हैं जैसे इस में आगे ठीक है और फिर इसी में मूव कर गे देगे आपको मैं क्या-क्या कर रही हूं कोछ देखिया आपके इस तरीके सा आगे यहां से आने कभात क्यों होगेल इस तरीके से यह फ्लॉक्ट देख रहा है आपको कुछ galaxy सीधी रेखा में свीदिदिध स्ट्रेट लाइन थर्दी की उसी डारेक्शन माता है टकरा के बापस लॉट गए यहां पर यह डेवियेट हो गए यह उसी 180 डिग्री पर मूव कर गए फोर्थ नमबर फाइल नमबर पर यह डेवियेट हो गए यह विलकुछ सीधे ने कर गए चीग है तो कुछ अलग-लग तरीके से यह अलफा टीक है और एक सजीशन लिखते हों बहुत आज तक किसी ने आपको शैदी बताया हूं नोट डालका लिख देए रदरफोर्ष मोडल रदरफोर्ष मोडल ऑफ एटम एटम का जो रदरफोर्ष मोडल था वोज सिम्लर किसके सिम्लर था वाज सिम्लर चू टू of solar system to have to that of the solar system जैसे संका सूलर सिस्टम उता उसके जैसा था तो इसमें लिख दें रधर फॉर्स मॉडल ठीक है रधर फॉर्स मॉडल ओफ एटम वास सीमिलर टू डेट ओफ दा solar system ठीक है वे आगे लिख दें ठीक है वे आगे different planets PLANY planets मतलब planets revolve revolve हो रहे हैं around the sun around the sun जैसे sun के 4 अतरफ planet around हो रहे हैं ऐसे ही atom का जो nucleus nucleus के 4 अतरफ electron around हो रहे हैं ठीक है आगे लिख दें similarly इसी तरह electrons similarly electrons revolve R-E-V-O-L-V around the nucleus and you see nucleus of an atom अब तो clear हो गया अब तो clear हो गया होगा सबका अब तो you don't have any doubt from my side मेरी तरफ कोई भी doubt नहीं होगा मैंने note में लिखा है rather force model of atom was similar to that of the solar system के जैसा था where different different planets revolve around the sun sun के चारो तरफ around होते हैं similarly electrons revolve around the nucleus जैसे के नुकलेस के चारो तरफ electrons around होते हैं revolve होते हैं घूमते हैं of an atom atom के नुकलेस के चारो तरफ तो यह पूरा practical था रदरफूर का अब कुछ है रदरफूर की कमिया भी है कमिया भी रह जाती है scientist practical करते हैं चीक है next video में आपको drawbacks of rudderford बता हुआ जो इस video में थोड़ा बहुत बता देता हूँ next video में बता हुआ चीक है आप heading डालेगा next black pen से heading डालेगा दो line का gap दे करके drawbacks of rudderford चीक है heading डालेगा drawbacks कमिया drawbacks यह नहीं limitations कमिया drawbacks of rudderford ठीक है rudderford model का नहीं समझा पाया कि when an electron moves under nucleus in fixed circular path so this electron will release its energy and the last it will fall into the nucleus कुछ drawbacks are rudderford की जो next video में मैं आपको आता हुआ thank you bye bye घर पे रहें सुरक्षित रहें पढ़ते रहें साइंस thank you bye bye all of students